नमस्कार दोस्तों gta 5 की ब्रांड न्यू एपिसोड में आप सबका सुस्वागतम। जैसा कि आप सभी को याद होगा, पिछले वाले पाँच एपिसोड में हमने पैसे कमाने के लिए बहुत सारे रास्ते ट्राई किए, पर हम सारे रास्तों में असफल रहे, क्योंकि भाई पैसा कमाना बहुत ही अवघड़ काम है। यार गाइस, ये शिनचैन को बस भाभी की कमी है, ये बेचारा घर में बोर हो जाता है। जब देखो मेरे साथ घूमता रहता है। बच्चे तेरा काम है क्या? आ? उधर अब कड़ई पड़। ए क्या बोलती तू?
कुछ नहीं बोलती मैं।
अभी तेरे को बताता मैं, पर मैं बहुत इंपॉर्टेंट काम के लिए जाना है। इधर जहर खाने का पैसा नहीं है, पहले पैसे पाने का कुछ देखना पड़ेगा, नहीं तो अपनी डिफेंडर बेचनी पड़ेगी। इतनी बुरी कंडीशन हो रखी है, उसमें मूतना पड़ रहा है, पेट्रोल डालने के पैसे नहीं है। क्या बताए भाई साहब हमारी लाइफ कंडीशन सभी। चलो गाइस थोड़ा सा पैसे पाने का इंतजाम करते। फ्रैंकलिन को लगता है कि पैसा कमाना चोरी मारी करके बहुत इजी है, पर ऐसा वास्तव में घट नहीं रहा। हम जहाँ भी पैसा चोरने जाते हैं कुछ ना कुछ मुसीबत हमारे पीछे आ ही जाती है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि फ्रैंकलिन की डिस्ट्रैक्शंस की वजह से ये सब हो रहा है। गाइस आपको पता है कि आज हम कहाँ जा रहे हैं? आज हम एक पॉलिटिशियन के घर जा रहे हैं। अब उसके घर जा रहे हैं, ये क्यों जा रहे हैं आपको बताने की जरूरत है क्या? आप समझ गए होंगे कि हम क्यों जा रहे हैं, क्योंकि भाई उसके पास है ना बहुत ही मोटे मोटे गाड़ी, इतने बड़े बड़े गाड़े है उसके पास। लिस्ट में बहुत सारी गाड़ियों का नाम है, पर वो सारी गाड़ियाँ वो कहाँ लगाता है वो हमको पता नहीं है। अगर हम पता करें तो हमें पता चल सकता है। अगर लेस्टर को पता या पता करने के लिए तो वो कुछ ना कुछ जुगाड़ कर ही लेगा हमारे लिए। ये देखो गाइस, ये ये उस पॉलिटिशियन का हाउस। कुंडी मत लगाओ सही, डायरेक्टली अंदर आ जाओ, ऐसा सीन हो रखा है। अख मार्केट आपले ईद लाता, पर मार्केट में गाड़ियां नहीं है तो क्या फायदा। भाई साहब ये कौन सी कार है? आज इसके घर के सामने एक कार खड़ी है, एक ही कार दिख रही है मेरे को, और कोई सिक्योरिटी भी नहीं है। एक ही गाड़ी है पर उसका भोकाल बहुत बड़ा है। इसके घर पे तो पार्टी चल रही है, किसको बुला रखा है इसने? मेरे को लग रहा है कि इसके ये मेहमान हो सकते हैं। मैं एक काम करता हूँ, बहुत ही धीरे धीरे नज़दीक जाता हूँ फॉर्च्यूनर के। जितने ज़्यादा नज़दीक जा सकता हूँ ना, उतने ज़्यादा नज़दीक मैं छिप छिप कर जाऊँगा, ताकि किसी को शक ना आए। नहीं तो इनके मेहमान पॉलिटिशियन को कॉल करके बता देंगे कि चोर आए अपने घर। बहुत ही धीरे धीरे, जैसे कि गार्डनर का काम कर रहा है यहाँ पे, ऐसे चलना है। हाँ क्या शिनचैन? बढ़िया प्लान है फ्रैंकलिन भैया। अरे तेरे भाई का प्लान कभी घटिया होता है क्या? तेरा भाई टॉप ब्रांड ही। अभी देख कैसे गाड़ी चुराता है, बिल्कुल दबके दबके पावलों से जाएंगे। ठीक है गाइस, कोई नहीं देखने वाला। देखो सब लोग अपनी अपनी पार्टी में बिजी है और मेहमानों को कुछ कहना देना होता है क्या किसी का। और वो पॉलिटिशियन भी ना आज प्रचार करने के लिए गया है। सो मेरे को क्या लग रहा है कि ये गाड़ी ऐसे ही घर पे यूज करने के लिए रखी होगी, बाकी सारी गाड़ियां उधर लेके गए होंगे। एक काम करता हूँ, जल्दी से गाड़ी में जाके बैठ जाता हूँ किसी के देखे बिना। ये लड़की ऊपर की मेरे को देखी है क्या?
नहीं देखी वो, मेरे को लग रहा है नहीं देखी। एक सेकेंड थोड़ा सा वेट कर लेते हैं, किसी को शक नहीं आना चाहिए। बिल्कुल कूल डाउन होने दो फ्रैंकलिन की बॉडी। ओके देखो ये लोग ना ड्रिंक कर रहे हैं, ये इतना तपास नहीं करेंगे मेरा कि कोई आ रहा है गाड़ी लेके जा रहा है।
फ्रैंकलिन मुझे चलाने दो।
अबे शिनचैन बच्चे, तेरे पाई पुरते है क्या क्लच और ब्रेक एक्सलेटर पे?
ए हे हे मैं खड़ा होके गाड़ी चलाऊँगा।
चुप बैठ रे तू, मेरे साथ आया मत कर। गाइस ये शिनचैन को ना घर पे ही बंदी बना के रखना पड़ेगा अभी। ये मेरे साथ आ ही रहा है, इसको कितनी बार बोला है मेरे साथ मत आया कर तू, तेरा बालिशपना बंद कर, मेरे को सुनने का भी टाइम नहीं है। वो फालतू के जैसे पांच छह जोक करते रहते हैं। देखो अपने को किसी ने भी नहीं नोटिस किया, कोई भी नहीं नोटिस कर रहा। जल्दी से चलते हैं यहाँ से। 50-60 लाख की गाड़ी आज अपने हाथ लग गई। और ऐसी चोरियां करने का डिसीजन क्यों लिया है फ्रैंकलिन ने, पता है आपको? क्योंकि अगर हम ऐसी चोरियां करेंगे तो पुलिस हमारे पीछे लगने की संभावनाएं बहुत कम है। हम छोटी-छोटी चीज़ों से आगे प्रोग्रेस करते जाएंगे। जो हमने पिछले एपिसोड्स में किया उसमें पुलिस से पकड़े जाने की संभावना बहुत ज़्यादा थी, जैसे कि वाड़ू चोरना, बैंक लूटना। और ये गाड़ियाँ क्या, इसका चासी नंबर है ना, वितड़ देंगे ऐसा पूरा चासी नंबर दिखना ही नहीं चाहिए किसी को। फिर हमारी गाड़ी कैसे पकड़ेंगे पुलिस वाले, आप ही बताओ। नंबर प्लेट बदल लेंगे, क्या करेंगे, क्या कर लेंगे पुलिस वाले, फिर कैसे आइडेंटिफाई करेंगे? हम बोलेंगे कि ये तो हमारी गाड़ी है। गाइस अभी हम बहुत बड़ी प्रॉब्लम में फंस चुके हैं क्योंकि पुलिस हमारे पीछे पड़ी है, वो भी 3 स्टार की। कैसे पता चला यार, इस कार का जो ड्राइवर है ना उसने पुलिस को इन्फॉर्म कर लिया। क्या करे यार अभी इस पुलिस का, पर आपको पता नहीं है ये कौन सी बला चला रहा है फ्रैंकलिन। फॉर्च्यूनर का दूसरा नाम गेंडा, इनको पता नहीं है इनकी टट्टी गाड़ियों के सामने फॉर्च्यूनर क्या है। बूस्ट ऑन कर दिया तो ऐसे हवा की तरह गायब हो जाऊंगा, इनके हाथ भी नहीं लगूंगा। और यार मजा तो थोड़ी डिफिकल्टी में है ना, इनके साथ थोड़ा खेलते हैं ना। आ जाओ बच्चे मैदान में, एक ठोकर लगाऊंगा ना सारा जाड़ जाड़ हो जाएगा इसकी गाड़ी का। आ जाओ सभी लोग, लाइन से आने का, लाइन से लेने का, बिल्कुल धक्का बुक्की करने का नहीं, सबको मिलेगा। महाप्रसादाचा आस्वाद सर्वांना मिळणार। जरा सावकाश घ्या फक्त तुम्ही, अजिबात घाई मत करो, धीरे धीरे लो। पुलिस की पुंगी टाइट करने के लिए एक नाम काफी है, फ्रैंकलिन, और उसके साथ नाम जुड़ा है फॉर्च्यूनर का। अब तो बच्चों आप सपने देखो कि पकड़ पाओगे मेरे को।
भैया गाने लगाओ क्या?
तेरे को दूसरा क्या काम है बे, लगा ना नुसता चापुक जुपुक हालना चाहिए। नाद नुसता नाद। आ रहा माझा बच्चा तू।
कड़क ना मेरी जान। अरे वा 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 वा, नुसता धूर, जाळ धूर आणि फुपाटा संगच नुसता राडा केला बघ। सो गाइस फाइनली पुलिस पे दया करके मैं उनको मेरा पीछा छोड़ने के लिए चांस दे रहा हूँ। अभी मैं उनके नज़दीक नहीं जा रहा, नहीं तो उनकी और वाट लगेगी, है ना। चलो जाने देते हैं बेचारों को, फिर से पंगा मत लेना फ्रैंकलिन से, हाँ क्या। ऑल राइट गाइस, पुलिस ने हमारा पीछा छोड़ दिया, अभी ये गाड़ी हमारी हुई। गाइस अभी चलो ना पब्लिक पे थोड़ी दादागिरी करते हैं हम। फॉर्चूनर समझा है क्या, मौत का दूसरा नाम। चल अपनी गाड़ी पीछे ले ले शिस्ती, नहीं तो परिणाम वाइट होंगे इसके। हाँ मेरे से बैठना बहुत अवघड है आधीच। गाड़ी पीछे ले, फ्रैंकलिन के नाद में मत लग। रुक तेरे को बताता ही, मेरे को टक्कर देके जा रहा है तू। अब एक कबाड़ कहीं का मिल फिर से तू, तेरे को बताता है सीधा हेडशॉट मारूंगा। इसका पाटला करने का टाइम नहीं है हमारे पास, क्योंकि एक बंदा यहाँ पर हमारे लिए खड़ा है, उसके साथ हमें ड्रैग रेस करनी है। चलो देखते हैं कौन जीतता है। शाना समझता है क्या खुद को। Three two one let's go. अरे क्या सामान की वाट देख रहा है क्या, वो आएगी और तू बैठेगा गुड़ा कहीं का चलना है जल्दी से कचाकच गियर डालने का, क्या उधर बैठ रहे। इसकी वजह से मैं पीछे रह गया ना। इस बंदे ने मेरे को लगा कि अकेला मेरे साथ रेस करने वाला है, इतने सारे बंदे बुला लिए और उसमें इसकी गाड़ी सबसे आगे रख दी और मेरी गाड़ी सबसे पीछे रख दी रेस शुरू करते वक्त। ये तो चीटिंग है ना यार। अगर उस पर अभी एलिगेशन लगाए ना तो वो बोलेगा तेरे में दम नहीं है जीतने का, इसलिए तू ये सब नाटक निकाल रहा है मेरे सामने। तेरे में अगर दम होता ना तू कैसे भी करके जीतता है, ऐसा बोलेगा वो मेरे को। इसलिए मैं कुछ नहीं बोलने वाला, मैं छुप बैठूंगा, क्योंकि उसे पता नहीं है अभी कि ईंट का जवाब हम पत्थर से देने वाले बंदे हैं। गाइस ये फॉर्च्यूनर मोड़ने में बहुत दिक्कत होती है, बॉडी रोल बहुत ज्यादा हो रहा है। इसका कोई भी सॉल्यूशन नहीं है अभी, क्योंकि ये एक बिग डैडी है, समझे। बच्चे हमेशा नीचे होते हैं, बाप तो फिसलेगा ही ना, क्योंकि बच्चे ग्राउंड से चिपक के चलते हैं। ये देखो गाइस, वो बंदा जिसने हमें चैलेंज किया रेस करने का, उसको अभी बताता है मैं, तेरी नाना की टांग, तेरी भैंस की टांग। अभी देखो मैंने सावा गियर डाल के ना एक एक की पुंगी टाइट कर दी है पूरी। अगर ये मेरे से आगे जाने लगा ना तो मैं इसके पाव लूंगा, मैं खुद पीछे रह जाऊंगा पर इसको आगे नहीं जाने दूंगा। इतनी टक्कर मार दूंगा, सीधा लॉबी से बाहर निकाल दूंगा। सादा काम नहीं भाई साहब। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इतना खटाटोप किस लिए चल रहा है, क्या मिलेगा रेस जीत के। गाइस इस बंदे के पास जो कार है वो हमारी होगी, बर्गर शॉट हम लेके जाएंगे अगर ये रेस जीते तो।
एक और कार होगी हमारे पास। आज का दिन सफल हो गया। भगवान को नारळ फोड़ा था, उसका कुछ तो फायदा हुआ आज। एक सेकेंड, मैं ना इस कार को चला के देख लेता हूँ कि कैसी चलती है। दिख तो अच्छी रही है वैसे ये, पप्पा की परी जैसी लग रही है बिल्कुल। इस मिट्टी में क्या है, इस गाड़ी को टेस्ट करेंगे। इसका ग्राउंड क्लियरेंस तो देखो, ये हमारी फॉर्च्यूनर थोड़ी है। एक काम करते हैं गाइस, हम ना इसको साइड में एक प्लेन उड़ाने का ट्रैक है वहां पर इसे ले जाते हैं और स्पीड टेस्ट करते हैं कि कितने तक जा पाती है। ऑल राइट गाइस, हम ट्रैक पर आ चुके हैं और अभी फुल स्पीड में भगाएंगे। एक्सीलेटर में पूरा दबाने वाला हूँ और इसको तो आठ गियर से आठवें गियर पे पड़ाऊंगा। मस्त पैकी एखादा सॉन्ग लगाते और फिर पढ़ाते इसको। मस्त उचल रही है रे, क्या भागती है रे। अरे माझ्या पिल्ला थांब, बहुत पळती है रे, बहुत पळती है गाइस। गाइस मैंने शिनचैन को बोला कि उस कार को घर पे भिजवा दिया। वो तो क्या छोटी कार है, शिनचैन भी चला लेता है उसको। और अभी हम जा रहे हैं गाड़ी को पेंट करने, पर फॉर्च्यूनर चलाने वाले नादी गड़ी है, कुछ भी कर सकते हैं। गाड़ी का कलर अभी देखो आप कौन सा करता हो, बस मैं जो पसंद आएगा वही कर लेंगे, पर गाड़ी एकदम टॉप ब्रांड बनाएंगे। ऐसी गाड़ी पूरे शहर में किसी की नहीं होगी जैसी अपनी होगी। Let's go, अभी चलते हैं फटाफट, बहुत ज्यादा डिस्टेंस कवर अप करना है। और ऐसे घोड़े जैसा जाएंगे तो अंदर पड़ जाएगा, इधर ही पहुंच जाएंगे। वैसे मैं तेज तेज ही भगा रहा हूँ, हंड्रेड प्लस की स्पीड से ही भगा रहा हूँ। और हॉर्न तो मैं ऐसे बजा रहा हूँ कि जैसे एम्बुलेंस आ रही हो, जैसे कि रोड हमारे ही बाप का हो, क्योंकि लोगों को ऐसा लग रहा है अभी कि पॉलिटिशियन की गाड़ी ही जा रही है, क्योंकि फॉर्च्यूनर नॉर्मल लोग थोड़ी चलाते हैं। आप किसी की भी कार देखो रोड पे, किसी के पास भी नहीं है। और इसका एक लीडर एडिशन भी निकाल लिया है अभी कंपनी ने, पर इनको क्या पता कार से कोई मंत्री संतरी नहीं जा रहा, वो तो फ्रैंकलिन जा रहा है। मेरे दिमाग में ना अभी एक शैतानी आइडिया आ चुका है। हम ना एक काम करते, गाड़ी के ऊपर एक दीवार लगाते, मतलब सबको लगेगा कि सरकारी अधिकारी आ रहे। पुलिस को भी हम बेवकूफ बना सकते हैं, इतना थोड़ी चेक करता है यार कोई। ओके गाइस, मॉडिफिकेशंस का दुकान अभी खुल चुका है। वो खाना खाने के लिए गया था, वो आने तक मैंने वेट किया, पर अभी खुल चुका है दुकान। जल्दी से चलते हैं अंदर अपनी कार मॉडिफाई कराने। देखते हैं अभी इनके पास कौन सी कौन सी सर्विसेज अवेलेबल है, क्या क्या मॉडिफिकेशंस हो सकते हैं, उसके हिसाब से हम मॉडिफिकेशंस कर लेंगे। चलो अच्छा हुआ पहला ही नंबर हमारा लग गया। क्या क्या है इसके पास? आर्मर, हाँ नया डालना है हमको, पूरा आर्मर चाहिए। हाँ ब्रेक वो भी एकदम टॉप वाले। इंजन जो है उसको और अपग्रेड कर लेते हैं लेवल फोर पे, ताकि और ज़्यादा भाग सके। हॉर्न, हॉर्न का क्या करे, ये वाला हॉर्न लगाते हैं पुलिस वाला, क्योंकि उन उनसे कम थोड़ी ना है हम। उसके बाद गाड़ी के कुछ लाइट्स भी मेरे को सही लग रहा है, लाइट्स का कुछ दिक्कत नहीं है। एक काम करते हैं, गाड़ी के नीचे से ना लाइट लगाते हैं थोड़ी, मतलब रात के टाइम गाड़ी और ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखी। हाँ क्या, कौन सा कलर लेना सही रहेगा? मेरे को तो ब्लू कलर सबसे ज़्यादा पसंद है, ब्लू ही लूँगा। बाकी हमें कलर भी चेंज करना है कार का, कौन सा कलर ले? हम तो गोल्डन कराएंगे कार को, पूरी की पूरी गोल्ड। ये देखो क्या लग रही है, road presence on the top. Brushed gold ले कि प्योर गोल्ड ले, क्या किया जाए गाइस? हम तो प्योर गोल्ड ही लेंगे। फ्रैंकलिन सा विशेष ले हार्ड ही। हवा हवा ये हवा, फ्रैंकलिन को उड़ा दे। आजा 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 मुन्ना, आजा मेरी जान, आजा मेरी गाड़ी में बैठ जा। ओए तेरे औकात नहीं है फिर भी बोल रहा हूँ गाड़ी में बैठ जा। शाना बनते का, शानी बनती क्या बहुत? हाँ कपड़े देख तेरे फ्रैंकलिन, तेरी शक्ल देख। चलो गाइस अभी इस बंदी को ना छोड़ देते हैं, ज़्यादा दादागिरी नहीं करते। अगर ईडी की चौकसी लग गई, क्योंकि हमारे पास अभी गोल्डन फॉर्च्यूनर है, पूरे शहर में किसी के पास नहीं है। अपनी कार का भी ऐसा रोड प्रेजेंस हो रखा है ना कि सामने वाला बंदा खुद से गाड़ी साइड लेगा। चलो इसको भगाते हैं अभी। भगाने, गाड़ी भगाने में मज़ा जो है ना किसी चीज़ में नहीं है। गाइस अभी आपको क्या बताए, फॉर्च्यूनर को इतना भगाया कि उसका चूरन बनना बाकी है बस। इतने टायर उगाड़ दिए कि एक साल चल जाते। ऑफ रोडिंग का लेवल तो देखो आप, मज़ा ही आ गया। सनसेट हो गया फिर भी ऑफ रोडिंग चल ही रही है, और कुछ भी हो जाए रुकनी नहीं चाहिए। फील ही अलग है ना इसमें। पहली बार हमारा कुछ मिशन सक्सेसफुल हुआ है, हमें इसमें सक्सेस मिल रहा है दोस्तों। एक काम करते हैं, अपना कार का शोरूम बना लेते हैं जिसमें हम चुरा चुरा के गाड़ियां रखेंगे और लोगों को बेचेंगे, प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा ना। देखो हमारे पास आज के आज दो कार हो गई। आपको कैसा लग रहा है मेरा बिजनेस माइंड, कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलो दोस्तों जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, जिसमें हम अपने शोरूम की ओपनिंग करेंगे। अगर आप चाहते हो कि फ्रैंकलिन इस सिटी का सबसे बड़ा शोरूम ओन करे तो इस वीडियो को अभी लाइक करो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। जल्दी ही मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय, खाना खा लो।
सोडा राया सोडा सोडा राया हा नाद खुळा, सोडा सोडा राया हा नाद खुळा, बुगडीचा हा बुगडीचा हा चोळीचा हा नाद खुळा, नाद खुळा, सोडा सोडा.